बिहार के उत्रे हिस्से के कुछ जिले में हर दिन बारिश की संभावना बढ़ती ही जा रही है मौसम विभाग के उनसार आज बिहार के जिले पुडबी और पश्मी चंपारन अरडिया सुपॉल सितामडी और मधुवनी के एक या दो स्थानों पर गरज के साथ भारी से भारी बारिश के संभावना है इस बावत मौसम विभाग ने इन जीलों के लिए यलो अलर्ट जाड़ी किया है इसके साथ ही हवाओ के चाल 15 किलो पी चुपरती घंचा दर्ज की जा सकती है जहां अधिकतम तापमान 30 डिगरी सेल्सियस और नियूनतम तापमान 26 डिगरी सेल्सियस दर्ज की जा सकती है मौसम विभाकी माने तो मौनसुन ट्रफ अभे विकानेर भिवानी दिली बडेली गोड़कपूर दर्भंगा जलपाई गुरी और वहां से उतरपुर्व की ओर पुर्वी असम से गुजर रही है स्रिलका तट से दूर बंगाल की दक्षिन पश्रिम खाडी के उपर चक्रवा होनी की वज़े से राज्य भर के अधिकतर हिस्सों में लगतार बारिश हो रही है जिससे बाज का खत्रा लगतार बना हुआ है हालांकि गंगा समित कई अन्य नदियों के जलस्तर में कमी आई है लेकिन पुन-पुन और कोसी नदी लोगों की चिंता बढ़ाई हुई है वह उत्तर पश्मी बिहार के जिले पूर्वी और पश्मी चंपारन, सिवान, सारन और गोपाल गन जिले में आज अनेक अस्थानों पर वर्षा होने की संभावना है वही उत्तर मध्य बिहार के जिले सितामधी, मधुबनी, मुजफरपूर, दर्भंगा, वैशाली, शिवहर और समस्तिपूर में भी अनेक जगों पर बारिश होने का अनुमान है उत्तर पूर बिहार के जिले सुपॉल, अरेडिया, किशुनगंस, मध्यपूरा, सारसा और पुर्णिया जिले में भी आज अधिकतर जगों पर बारिश होने का अनुमान है वही दक्षिन पशिम बिहा बबुआ औरंगाबाद जौहानाबाद और अर्वल के कुछी स्थानों पर बारिश की संभावना है दक्षिन वद्द बिहार के जले पत्ना गया नालंदा शेकपूरा-णवादा बेभुसरय और लखी सराय जिले के कुछी जगों पर हलकी बारिश की संभावना है वहीं दक्षिन, पूर्बिहार के जिले कटिहार, भागलपूर, बाकर, जमुई, मुंगेर और खगडिया जिले के अधिकतर जगों पर बारिश होने का अनुमान है विशेश रूप से राजधारी पटना की बात करें तो आज पटना सहीत इस सटे इलागों में आस्मान में आंशिक रूप से बादल चायर रहने के वज़े से एक दो जगों पर हलकी से मध्यम बारिश होने का अनुमान है जहां अधिकतम तापमान 30 डिगरी सिल्सियस और न्यूनतम तापमान 26 डिगरी सिल्सियस दर्ज की जा सकती है आज के लिए बस इतना ही बिहार के मौसम के साथ अपडेट रहने के लिए देखते रहें बिहारी नियूज धन्यवाद